नमस्कार, आप देख रहे हैं Muqabla, मैं हूं आपके साथ विवेक शांडिल्य। दिल्ली के kanjhawala केस में लगातार बयान और वीडियो सामने आ रहे हैं। फिलहाल पुलिस यह कह रही है कि पीड़िता के साथ यौन उत्पीड़न का कोई मामला सामने नहीं आया है। पुलिस इसकी पुष्टि करने के लिए पोस्टमार्टम रिपोर्ट का हवाला दे रही है। इससे पहले आज मामले में नया मोड़ तब आया जब एक नया सीसीटीवी वीडियो सामने आ गया। वीडियो में अंजलि और उसकी दोस्त निधि हादसे के पहले झगड़ा करती दिख रही है, फिर दोनों एक साथ स्कूटी से निकलते हैं, तभी पीछे से कार आकर उनकी स्कूटी को टक्कर मार देती है। यानी हादसे के वक्त अंजलि अकेले नहीं थी, उसके साथ उसकी दोस्त निधि भी थी। एक्सीडेंट के बाद निधि वहां से घर चली गई और अंजलि कार में फंस गई। वैसे ये जो बात कही जा रही है इसे समझ पाना बहुत मुश्किल है। इस वीडियो के बाद पुलिस जांच कर रही है और निधि को लेकर भी कई तरह के सवाल उठ रहे हैं। पुलिस पहले कह रही थी कि हादसे का कोई चश्मदीद नहीं है, जबकि निधि उस वक्त स्कूटी पर सवार थी। निधि एक्सीडेंट के बाद वहां से भाग क्यों गई? उसने पुलिस को किसी तरह की जानकारी क्यों नहीं दी? ये सवाल खड़े हो रहे हैं। पुलिस की जांच पर जब सवाल उठे तो अफसरों को बोलते ही नहीं बना। आज दिल्ली पुलिस झेप मिटाने के लिए जो प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई थी उसमें बिना किसी सवाल का जवाब दिए सिर्फ 90 सेकंड में पुलिस अपनी बात कहकर वहां से निकल गए, अफसर वहां से भाग खड़े हुए। तो सवाल ये कि क्या अंजलि की मौत जिस तरह से हुई वो वाकई वैसी है, पोस्टमार्टम रिपोर्ट में जो बातें सामने आई है, या फिर इसके पीछे कोई सोची समझी साजिश है?
मेडिकल बोर्ड ने कल पोस्टमार्टम एग्जामिनेशन किया था और आज उस पोस्टमार्टम एग्जामिनेशन की प्रोविजनल रिपोर्ट हमें मिली है। प्रोविजनल रिपोर्ट के आधार पर जो डेथ है वो एंटीमॉर्टम इंजरीज की वजह से हुई है, जिसमें, अ, शॉक एंड हेमरेज, अ, उसका मेन कारण है। और जो ये डेथ है ये, अ, जो ड्रैगिंग है बॉडी की उसकी वजह से हुई है। इसके अलावा पोस्टमार्टम एग्जामिनेशन में जो, अ, बॉडी का एग्जामिनेशन होता है उसके आधार पर कोई ऐसी इंजरी नहीं है जो ये सजेस्ट करती हो कि कोई सेक्सुअल असॉल्ट हुआ है। पोस्टमार्टम की फाइनल रिपोर्ट अभी हमें मिलेगी ड्यू कोर्स में और अभी इस केस में फर्दर इन्वेस्टिगेशन जारी है।
इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ कुछ खास मेहमान जुड़ रहे हैं। एस एन श्रीवास्तव हमारे साथ जुड़ रहे हैं, पूर्व पुलिस कमिश्नर हैं दिल्ली के। स्वागत है आपका। टी कृष्ण प्रसाद हमारे साथ जुड़ेंगे, पूर्व डीजीपी तेलंगाना, उनको भी हम जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। अंबर जैदी हमारे साथ जुड़ गई, सोशल एक्टिविस्ट हैं, आपका भी स्वागत है। अ, अ, श्रीवास्तव जी, आपसे शुरू कर रहा हूं, यह हादसा है या फिर सोची समझी साजिश है? क्योंकि अभी तक जो दलीलें सामने दी जा रही हैं उस हादसे को लेकर दी जा रही हैं, और पुलिस का जो सबसे पहला बयान आया था वो भी हादसे को लेकर ही आया था।
जी देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि ये बड़ा ही दुखद घटना है, साल के शुरुआत में ऐसा हो गया है। दूसरी बात मैं ये कहना चाहूँगा कि इसमें किसी प्रकार की अगर डाउट करना ये ठीक नहीं है। जहाँ तक जहाँ तक पुलिस के के सामने एक एक केस ऐसा मिल गया है, काफ़ी चर्चित हो गया है, मीडिया में काफ़ी इसकी डिस्कशन हो रही है, तो पुलिस वैसे ही इस पे काफ़ी सतर्क होकर के बड़ी अच्छी तरह से इन्वेस्टिगेशन करना चाहेगी, क्योंकि अगर उसमें कोई कमी होगी तो वो किसी के लिए भी ठीक नहीं रहेगा। तो इस पे ये डाउट करना कि ये ये कोई पुलिस की जो वर्जन है वो गलत है, ये बिल्कुल ठीक ठीक नहीं है। पुलिस को टाइम दीजिए, इसमें इन्वेस्टिगेशन में कोई चश्मदीद गवाह, अभी जैसे आपने कहा कि एक के बयान एक, एक कोई महिला की हुई है और कुछ लोग उस गाड़ी के पीछे उसको चेज भी किया है, उनके स्टेटमेंट हुए हैं, तो ये कुछ चश्मदीद गवाह है कुछ चीज़ों के लिए, लेकिन और भी इसके जो सर्कमस्टेंशियल एविडेंस है और भी साइंटिफिक एविडेंस है, सारे को जुटाने के लिए कुछ टाइम चाहिए। तो इस पे आपका भी निष्कर्ष पे पहुंच जाना कि ये कोई सोची समझी साजिश है या पुलिस इसमें बचना चाह रही है, वो गलत है।
श्रीवास्तव जी, हम निष्कर्ष पर नहीं पहुँच रहे, हम सवाल उठा रहे हैं कि जैन साहब हैं, हम उनसे भी पूर्व डीजीपी हैं यूपी के, वो भी आगे, स्वागत है आपका। उसके बाद अंबर मैं आपके पास आ रहा हूं। श्रीवास्तव जी कह रहे हैं कि इस पर सवाल उठाना ठीक नहीं है, पुलिस के इन्वेस्टिगेशन को पूरा होने दिया जाना चाहिए। लेकिन पुलिस का जो पहला बयान सामने आया था वो ये था कि ये हिट एंड रन का मामला है। क्या ये पूर्वाग्रह से ग्रसित नहीं हो सकता? पुलिस ये कह सकती थी कि ठीक है हम जांच करेंगे और जांच के बाद हम बताएंगे कि केस क्या है। आपने शुरुआत में 304 लगाया और अब कह रहे हैं कि अब भी उसी स्टैंड पर टिके हुए हैं। 12 किलोमीटर तक कोई लड़की कार के नीचे कैसे फंसी रह सकती है? ए के जैन साहब।
देखिए देखिए हिट एंड रन का तो एक केस है ही। शराब के नशे में पांच युवकों ने इस दरिंदगी को अंजाम दिया है, उन्होंने टक्कर मारी है, बजाय उसकी मदद करने के वो they wanted to get rid of the dead body, उसको लेकर वो टहल घूमते रहे, गाड़ी घुमाते रहे, यू टर्न लेते रहे। इसके चश्मदीद गवाह हैं जिन्होंने कि कंट्रोल रूम को सूचना दी। नेशनल कैपिटल की पुलिस का इस प्रकार का रिस्पॉन्स कतई भी एक्सेप्टेबल नहीं है। ये अक्षम्य है कि ये कहना कि साहब हम घंटा सवा घंटा हमको लग गया, रास्ते में नाके पड़े होंगे, रास्ते में पुलिस चौकियां पड़ी होंगी, पीसीआर वैन्स होनी चाहिए, इसकी पूरी एक गहराई से एक डिपार्टमेंटल इंक्वायरी होनी चाहिए कि किस किस को, किस किस की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी इसको अटेंड करने की, वो पुलिस फोर्स कहाँ था उस समय। ये ये बहुत ही एक शर्मनाक पूरा पूरा पुलिस व्यवस्था के ऊपर एक प्रश्न चिन्ह लगा है। एक छोटे से टाउन में ऐसी घटना हो तो वहां भी पुलिस पहुंच जाती है पांच सात मिनट के अंदर। जहां सूचना आपको दी जा रही है कि एक लड़की की डेड बॉडी नीचे घसीट रहे हैं और तब इतना रिस्पॉन्स टाइम हो, ये बिल्कुल बिल्कुल समझ के परे है। और 304 ए का मुकदमा कायम करना ये बिल्कुल गलत है। मैं इसको इसको कंडेम करता हूं। इसमें सीधे पहले ही 304 का मुकदमा कायम करना चाहिए था। हम लोग जब विभाग में आए थे तो ये कहा था कि कड़ी से कड़ी धारा लग जाए, उसको बाद में इन्वेस्टिगेशन में आप उसको कन्वर्ट कर सकते हैं, क्योंकि आपने तो पूरे परिवारीजनों को सबको पहले समय से ही होस्टाइल कर दिया कि 304 ए है। 304 ए का मतलब यह है कि आप थाने से उनको बेल बेल आउट कर देंगे। ये बिल्कुल गलत है और बहुत जघन्य अपराध ये हुआ है। ये पूरे कंट्री में इसका बड़ा खराब मैसेज गया है और इसको जितना कंडेम किया जाए उतना कम है।
जी।
और पुलिस में इस प्रकार की घटना की पुनरावृत्ति ना हो, इसको रोकने के लिए क्या-क्या कदम उठाए जाने चाहिए, दिल्ली पुलिस को किस तरीके से।
ठीक है, मैं श्रीवास्तव जी से इसका जवाब ले लेता हूं, उसके बाद फिर बाकी मैं उनके पास चलूंगा। श्रीवास्तव जी।
जी जी मैं हूँ, पूछिए।
नहीं, मेरा सवाल जैन साहब के जवाब के ऊपर है। जैन साहब ने कहा कि शुरुआत में ही 304 ए लगा देना, ये तो पुलिस का सीधा सीधा मामला कि थाने से ही बेल मिल जाएगा।
देखिए, जैन साहब को पता है कि जब जब आपके पास कोई सूचना आती है, सूचना के बेसिस पे आप केस दर्ज करते हैं और जैसे इन्वेस्टिगेशन आगे बढ़ता है वैसे वैसे आप धाराएं उसमें ऐड करते हैं या उसको हटाते हैं। ये ये बात सही है। इस शुरू में ही अगर कोई आप ऐसी धारा लगा दे, 302 लगा दे, 304 लगा दे, कोई ज़रूरी नहीं है ये शुरू में ही आप लगाएं। आपको पहले जो प्रथम सूचना जैसे मिली उसके बेसिस पे आपने धारा लगाया, आपको कुछ और सबूतें मिली जिसमें लगता है कि ऑफेंस कोई दूसरा है तो आप वो दूसरा ऑफेंस, ये कोई बड़ी बात नहीं है।
जी। नहीं, केस इतना सेंसिटिव है श्रीवास्तव जी, आप कह रहे हैं कि धाराएं जोड़ी और हटाई जा सकती हैं।
जरूरी जरूरी बात इस समय पे है।
<coughs> लोग ये पूछ रहे हैं कि 302 शुरू में ही क्यों नहीं लगा कि उस, उस एंगल से मामले को इन्वेस्टिगेट किया जा सकता है, क्यों 304 के एंगल से ही मामले को इन्वेस्टिगेट करें, 302 के एंगल से मामले को, हत्या के एंगल से मामले को इन्वेस्टिगेट क्यों नहीं करें?
देखिए, कल को ये केस कोर्ट में जाएगी और अगर शुरू में आपने 302 लगाया तो किस इंफॉर्मेशन पे 302 लगाया आपने?
जी,
जो इंफॉर्मेशन उस समय पे होती है उसके बेसिस पे धाराएं लगती हैं और इन्वेस्टिगेशन में जो नई जानकारियां होती हैं उस पे आप उसमें चेंज करते हैं। ये कोई कोई ऐसी गलत बात नहीं है। ऐसे ही इन्वेस्टिगेशन होता है। मैं जानता हूं हर एक पुलिस ऑफिसर ऐसे ही करते हैं।
ठीक है, अंबर जैदी
जी देखिए विवेक, ये बहुत ही ज़्यादा दुर्भाग्यपूर्ण है कि नए साल की शुरुआत, जो न्यू ईयर्स ईव, जिस दिन पूरी दुनिया सेलिब्रेशन करती है, उस दिन भारत की राजधानी दिल्ली के अंदर एक लड़की को एक घंटे तक सड़क पर घसीटा गया और पुलिस को कई सारे चश्मदीदों ने कई बार कॉल किया, लेकिन पुलिस उस लड़की के लिए मदद के लिए नहीं आई। और दूसरी बात ये कि सबसे पहली बात तो जो महिला, जो सहेली उसके साथ में थी, वो छोड़कर चली गई। वो किस तरह की दोस्त थी, कितनी भी तकरार हो जाए, कितनी भी बहस हो जाए, लड़ाई हो जाए, अब अपने दोस्त को मरने के लिए छोड़ गए रात में, बीच रात में। और ये सारा जो समाज सिस्टम की कहीं ना कहीं लापरवाही निकलकर सामने आई है, इससे कहीं ना कहीं दिल दुखता है।
जी।
आज से दस साल पहले दिसंबर में जो 2012 में निर्भया की जो इस तरह से हत्या हुई थी, उस वक्त भी हत्यारे दिल्ली की सड़कों पर बस को घुमाते रहे थे और उसी तरह हमने देखा, हालांकि इसके केस में अब पोस्टमार्टम रिपोर्ट में सामने आया है कि कोई यौन शोषण का मामला नहीं है, लेकिन एक एक लड़की के साथ इतना इतनी निर्मम तरीके से उसको सड़कों पर घसीट घसीट के उसको उसकी बॉडी को घिस दिया। आप उसको देखिए, एक पोटली में उस, उस, उसका शरीर है, उसकी बॉडी है, क्या उसके घर वालों पे गुजर रही होगी कि एक 20 साल की जवान लड़की जिसको पाल पोस कर भेजा, वो घर से निकली और वापस नहीं आई, पूरी की पूरी उसकी बॉडी मरी हुई भी पूरी नहीं वापस आई। अब सोचिए कि महिलाओं को जो लोग बाहर निकलते हैं उनके लिए आज भी दिल्ली इतनी असुरक्षित है, जबकि पहले से ये कहा जा रहा था।
जी। नहीं, लेकिन एक एक बात जो एक बात जो हजम नहीं हो रही है, मैं मैं ये कह रहा हूं कि ये प्लान मर्डर क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि एक लड़की जो कार के नीचे 12 किलोमीटर तक फंसी रही, आम इंसान जब गाड़ी चलाता है तो उसको पता होता है उसकी गाड़ी में एक छोटा सा कंकड़ भी लगता है।
जी। बिल्कुल विवेक, मैं मैं यही बात कहना चाहती हूँ। हाँ, एक पत्थर भी अटक जाए ना, रिवर्स होकर अगर टकराता है तो पता चल जाता है।
जी, मैं ठीक मैं कृष्ण प्रसाद जी के पास जा रहा हूं, पूर्व डीजीपी तेलंगाना हमारे साथ जुड़े हुए हैं। कृष्ण प्रसाद जी, दलील यह दी जा रही कि 12 किलोमीटर तक लड़की भाई कार के नीचे फंसी रही और किसी को पता ही नहीं चला। लोगों को यह बात हजम ही नहीं हो रही। लोग कह रहे हैं कि कहीं ये प्लान मर्डर तो नहीं है, इसका इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए।
ये हमारे देश के कैपिटल सिटी में दिल्ली में ये होना बहुत ही बड़ा दुर्घटना है और हमें फिर और एक बार हमको जो है निर्भया इंसिडेंट की याद दिला रही है। इससे हमको जाहिर ये होता है कि दिल्ली में जो कैपिटल सिटी है वहां पे सिक्योरिटी इश्यूज फिर और एक बार हमारे सामने आ गए हैं। कितने कमजोर है हम सिक्योरिटी इश्यूज, खास करके महिलाओं के सिक्योरिटी में, और एक बार ये स्क्रीन पे आ गया है। आप देखिए, महानगर जैसे दिल्ली है, वहां हर किलोमीटर और कम से और किलोमीटर से कम ही डिस्टेंस में एक चौराहा होता है और हर चौराहे पे ट्रैफिक लाइट होते हैं। वो ट्रैफिक लाइट का कंट्रोल आपको कंट्रोल रूम से भी होता है।
आप कभी भी जो है वीआईपी पास करना चाहते हैं, सभी ग्रीन सिग्नल दे देते हैं, ग्रीन पास दे देते हैं। और कोई इमरजेंसी आ गया, इस तरह की इमरजेंसी आ गई है तो आपको हर जगह रेड लाइट भी डाल सकते हैं। तो जिस रूट पे ये गाड़ी जा रही है वहां पे टू थ्री सिग्नल्स के पास हमको रेड लाइट करके सारे गाड़ी रोकना कोई मुश्किल नहीं है, एक सेकंड का काम है। ये क्यों नहीं किया गया है? ये जब गाड़ी एक डायरेक्शन में जा रही है ए टू बी, किसी भी कौन कौन चौराहे पे ये गाड़ी जाएगी ये पता है सबको कंट्रोल रूम में। It takes only one minute to stop that particular three or four red signals and catch this vehicle.
ji जी, आप कह रहे हैं कि आ, जी आप कह रहे हैं कि लापरवाही का मामला है और श्रीवास्तव जी हमारे साथ लगातार बने हुए हैं।
Absolutely security lapse है।
मैं उसके बाद सोनम आपके पास आ रहा हूं। श्रीवास्तव जी, 12 किलोमीटर तक गाड़ी घूमती रही, गोल गोल चक्कर काटती रही, एक पीसीआर वैन नहीं, एक पुलिस नहीं, और जब किसी ने पुलिस को इत्तला भी करने की कोशिश की तो चश्मदीद कह रहे हैं पुलिस ने जवाब दिया जा तू अपना काम कर। मुझे लगा श्रीवास्तव जी का संपर्क टूट गया। मैं जैन साहब आपसे इस सवाल का जवाब ले लेता हूं। ये ये कह देना जा तू अपना काम करिए कैसे संभव हो सकता है?
नहीं देखिए, मैं इस पर मुझे एज एक्स पुलिस ऑफिसर बड़ी शर्मिंदगी महसूस हो रही है किसी भी चैनल पर बोलने में कि इस प्रकार की घटना नेशनल कैपिटल में घटित हुई है और पुलिस का इस प्रकार का रिस्पॉन्स रहा है।
जी
ये बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं है। थर्टी फर्स्ट दिसंबर की रात को जब पुलिस कमिश्नर से लेके और कांस्टेबल तक सब सड़कों पे पेट्रोलिंग करते हैं, एक गाड़ी को आप 10 मीटर 20 मीटर गाड़ी कोई घसीट के ले जाए तो समझ में आता है कि भाई वो 10-20 मीटर तक जो है गाड़ी में वो उसकी बॉडी फंसी रही, पर आप इतना उसको लेके टहला रहे हैं, आप यू टर्न ले रहे हैं, आपको पब्लिक वाले सूचना दे रहे हैं, आप पीसीआर वैन वहां पे पहुंच ही नहीं रही है, लोकल थाने पे को भी कन्वे कन्वे किया जाता है, वो नहीं पहुंच रहे हैं, तो ये किस प्रकार की पुलिस व्यवस्था हम दे रहे हैं?
जी ठीक है जी जी ठीक है। श्रीवास्तव जी हमारे साथ जुड़ गए हैं। जैन साहब इस सवाल का जवाब ले लेते हैं उनसे। श्रीवास्तव जी।
देखिए, जहां तक पुलिस का रिस्पांस रहा है, जो पीसीआर वैन्स हैं या जो सड़क पे जो बैरिकेड्स पे पुलिसमैन होते हैं इस ऐसे घटनाओं को चेक करने के लिए, गाड़ियों को चेक करने के लिए, खासकर जो थर्टी फर्स्ट की रात और एक की सुबह में पुलिस होती है, जो लोग पिए हुए होते हैं, शराब पिए हुए होते हैं, उनको चेक करने के लिए ज़रूर ये बा, बात कुछ अचंभा सभी को देता है कि कैसे ये छूट गया, 12-13 किलोमीटर ये चलता रहा और कोई पुलिसमैन उसे चेक नहीं किया।
जी।
इसकी जांच होनी चाहिए और अगर कोई गलत पाया गया तो उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। दूसरी बात है कि मैं सुन रहा था किसी महाशय ने कहा कि हर एक चौराहे पे पुलिसमैन होना, शायद उनको दिल्ली की जानकारी ना होगा। जो जैसे ये बाहरी क्षेत्र हैं तो डेंसली ये उतनी डेंसली पॉपुलेटेड नहीं होता, इस पर घर दूर दूर होते हैं, ये रूरल एरियाज़ हैं या ज़्यादा से ज़्यादा ये सेमी अर्बन एरिया है, उस पर इतनी ज़्यादा डिप्लॉयमेंट नहीं होती। लेकिन फिर भी मैं मुझे खुद अचंभा हो रहा है कि 12-13 किलोमीटर चलने के बाद भी कोई पुलिसमैन चेक नहीं किया और उनका रिस्पांस थोड़ा ठीक नहीं रहा। इसकी जांच होनी चाहिए और जिन्होंने गलती किया है उनके खिलाफ कार्रवाई भी होना चाहिए।
ये पुलिस की लापरवाही का मामला तो सामने आ ही रहा है, लेकिन जिस हिसाब से पुलिस इन्वेस्टिगेशन कर रही है उसको लेकर भी सवाल है। सोनम महाजन के पास चल रहे हैं, बहुत देर से इंतजार करेंगे। सोनम, अभी तक, अभी तक जो पब्लिक जो जानना चाह रही है वो यही जानना चाह रही है कि एक बॉडी कार के नीचे, कार के नीचे एक छोटा कंकड़ भी आ जाए तो पता चल जाता है। एक, एक बॉडी, एक शरीर कार के नीचे 12 किलोमीटर तक, और वो कह रहे हैं कि हमें पता ही नहीं।
जी विवेक, बिल्कुल भी ड्यू प्रोसेस को यहाँ फॉलो नहीं किया गया। मैं श्रीवास्तव जी को सुन रही थी, वो कह रहे थे कि जो धाराएं होती हैं वो बाद में धीरे धीरे केस के साथ इवॉल्व करती जाती हैं, अगर कुछ चेंजेस आपको लगे बाद में करने पड़ते हैं। बट एक बेसिक रूल होता है कि प्रीमा फेशी जो आप को जिसकी सबसे ज्यादा प्रोबेबिलिटी लगती है जो हुआ होगा उसके बेसिस पे आप धारा लगाते हैं। ऑफ कोर्स आप उसको बाद में चेंज कर सकते हैं। आ, पर यहाँ पे ये समझना बहुत मुश्किल हो रहा है मेरे लिए कि पुलिस को ऐसा क्यों लगा कि ये गलती से किसी you know एक ये हिट एंड रन का मामला है, जबकि सामने ये चीज कॉमन सेंस की बात है कि हमें सबको ये समझ में आ रहा है कि ये पॉसिबल नहीं है कि आप 12 किलोमीटर तक किसी की बॉडी को घसीटते हुए ले जाएं और आपको पता ना हो कि आपकी गाड़ी के नीचे कोई है।
जी।
तो आ, और कोई भी सामान्य व्यक्ति जो अपनी होश में है वो ये काम नहीं करेगा। अगर उससे एक्सीडेंट हो भी गया, एक्सीडेंट हो जाते हैं, आपके अंदर एक बेसिक ह्यूमैनिटी होती है कि आप उतर के दूसरे को फर्स्ट एड प्रोवाइड करें, उनको हॉस्पिटल लेके जाएं, अगर आपकी मंशा अच्छी है, अगर आपसे गलती हुई है। This is not at all a mistake by the looks of it. कोई भी ये मानने को तैयार नहीं है कि ये गलती हुई है और बिल्कुल प्रशासन से चूक हुई है। न्यू ईयर के दिन अगर आपने जनता को ये आश्वासन दिया है कि सोलह हजार कर्मी आपकी सुरक्षा में तैनात हैं, तो आपको वो डिलीवर करना चाहिए।
जी
बिल्कुल।
बिल्कुल सही कह रहे हैं आप सोनम। में मान कैसे लिया जाए कि 12 किलोमीटर तक कोई अनजान में कोई शरीर किसी कार के नीचे फंसी रही और सड़क पर घिसने से उनकी मौत हो गई। हालांकि पोस्टमार्टम रिपोर्ट में बात साफ होगी कि सड़क पर ड्रैग की वजह से उनकी जान गई है, लेकिन कोई बॉडी इतने लंबे वक्त तक फंसी कैसे रह सकती है। निर्भया की मां आशा देवी भी हमारे साथ जुड़ गई हैं। आशा जी, 10 साल हो गए, 16 दिसंबर की वो रात थी और 31 दिसंबर की फिर एक और रात आई दिल्ली में। 2012 की वो घटना थी, 2022 की 31 दिसंबर की रात को फिर एक और घटना हुई। 10 साल में हालात बहुत ज्यादा नहीं बदले।
आशा देवी जी, आपको आवाज मिल पा रही है?
आवाज मिल रही है लेकिन आवाज साफ नहीं आ रही है।
ठीक है, लेकिन मेरा सवाल यह है कि 10 साल में कुछ नहीं बदला दिल्ली में, देश की राजधानी आज भी लड़कियों के लिए उतनी अनसेफ है।
आ, एक बार और सवाल दोहराइए।
आशा देवी जी, मैं आपसे जानना चाह रहा हूं कि 10 साल में हालात बहुत ज्यादा नहीं बदले।
जी, दस साल में क्या बदला है ये तो हमारे सामने है कि आज भी हम दस साल बाद बैठ के चैनल पे ये बात कर रहे हैं कि पुलिस की सुरक्षा कितनी महिलाओं के लिए जिम्मेवार है और कितनी हमारी बच्चियों के लिए काम कर रही है कि एक बच्ची, ये तो पूरी देख, कल से देख रहे हैं, कल से बात कर रहे हैं, पूरी की पूरी केस समझ में नहीं आ रही है, उलझ के रह गई है। दस साल बाद भी हम आज भी यही बात कर रहे हैं कि महिलाओं के लिए अगर पुलिस की बात करें तो बिल्कुल जिम्मेवार नहीं है। जिस तरह से बच्ची को घसीटा गया रोड पे, गाड़ी बार बार मोड़ करके उसी रोड पे आ रही है, क्या उतने टाइम में उतने दूर तक कहीं भी एक पुलिस का ना रहना हमारा दुर्भाग्य नहीं है? हम बात करते हैं कि यहाँ पुलिस चौकस है, वो भी सबको पता है कि नया साल में पार्टी होनी है, लोग बाहर आएंगे, तो उस टाइम पे अगर पुलिस की ऐसी लापरवाही सामने आती है तो हम दिल्ली में रहते हैं, हमारा बहुत बड़ा दुर्भाग्य है। अगर आप बदलने की बात कर रहे हैं तो जिस तरह से इस दिसंबर के महीने में घटनाएं सामने आई है तो हम तो आज भी, हमें तो लगता है कि आज भी हम 2012 में ही खड़े हैं। उसी रात की तरह ये रात बच्चियों के लिए घिनौनी हो गई कि एक बच्ची की जान चली गई। आज भी हम बात यही कर रहे हैं कि कोई देख लिया होता, एक नॉर्मल आदमी गाड़ी का पीछा कर रहा है लेकिन दूर दूर तक पुलिस का कहीं कोई पता नहीं है। तो ये हमारा दुर्भाग्य है कि जिस जनता के लिए पुलिस को तैनात किया जाता है, लगाया जाता है, आज उनके ये हालात हैं। अभी कल या परसों की बात है, नॉर्मली इस केस को एकदम नॉर्मली के तरह देख करके पता नहीं एसपी साहब थे या डीएसपी थे, कह रहे थे कि नहीं कुछ हुआ नहीं है, वो नॉर्मली उनको पता नहीं चला, साउंड था। आप वहां थे कि साउंड देख रहे थे कि वो पी रहे थे? पी रहे थे तो वो गाड़ी चलाने के होश में थे, अब बच्ची उनके गाड़ी तक घसीट जा रही है तो उनको नहीं पता चला।
चलिए एक्सीडेंट हो गया, थोड़े दूर खींच के ले गए, एक मान लेते हैं, लेकिन सात, आ, दस, बारह मीटर घसीट के जाना, आप पता नहीं लगना, हमें तो ये समझ नहीं आ रहा है कि किस तरह की साजिश है। उस बच्ची के साथ एक लड़की भी और भी है, वो कह रही है कि हम डर डर के मारे नहीं बोले। अरे डर के मारे किसी की जान चली गई, आप घर में गए, किसी को घर में बताते, उसके घर में फोन कर देते, कम से कम उस बच्ची की जान तो बच जाती। तो हमें तो ये पूरे के पूरे केस में लापरवाही सामने आ रही है, चाहे जिस किसी को हो। लेकिन मैं इस चैनल के माध्यम से जितने आप लोग मेहमान बैठे हैं, हम यही कहना चाहेंगे कि एक बच्ची की जान गई है, उन मुजरिमों को सजा मिलनी चाहिए और बच्ची को इंसाफ मिलना चाहिए।
जी श्रीवास्तव जी, जो सवाल आशा देवी उठा रही हैं बहुत बुनियादी सवाल है, ये किसी के समझ नहीं आ रहा है, ये थ्योरी पूरी की पूरी समझ नहीं आ रही है। क्या इन सवालों के जवाब हैं आपके पास?
देखिए, इसका जवाब यही है कि इस केस की अच्छी तरीके से इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए और इसमें समय समय पे जो भी इंफॉर्मेशन जो देना चाहिए मीडिया के मार्फत वो एक दें ताकि लोगों को विश्वास हो कि इन्वेस्टिगेशन सही लाइन पे चल रहा है। दूसरा है कि जो जो चूक हुई, जो पुलिस का रिस्पांस है, जो पीसीआर वैन्स की रिस्पांस में कमी आई है, उसको जल्द से, क्योंकि यही व्यवस्था काफ़ी अच्छा काम करता रहा है पास्ट में, तो क्या रही है कि इसमें इस बार चूक हो गई है और उसको जल्द से जल्द करेक्ट करना चाहिए।
जी, श्रीवास्तव जी, व्यवस्था को लेकर, सिस्टम को लेकर कोई सवाल नहीं है, सवाल लापरवाही को लेकर है, कुछ चुनिंदा लापरवाही को लेकर है।
मैं इसके बारे में यही कहूँगा।
एज एन एक्स पुलिसमैन अगर हम बात करें, आप इस थ्योरी पर विश्वास कर पा रहे हैं कि 12 किलोमीटर तक कोई डेड बॉडी या फिर कोई बॉडी, हालाँकि वो घिसटने के बाद उनकी जान गई होगी, कोई शरीर एक कार के नीचे फंसी रहे और गाड़ी चलती रहे, क्या यह मुमकिन है?
विश्वास तो नहीं होता कि किसी को प, विश्वास तो नहीं होता कि जो ऑक्यूपेंट्स को पता न चला हो, लेकिन इन ऑक्यूपेंट्स से ही अच्छी तरीके से पूछताछ होनी चाहिए कि कैसे नहीं पता चला उनको कि 12 किलोमीटर चलें, क्योंकि उसकी वजन रही होगी कम से कम 30 40 50 केजी का वजन होगा, उससे गाड़ी के चाल में ज़रूर असर पड़ा होगा। जहाँ मुड़ रहे हैं तो वहाँ पे भी उनको उस पर बॉडी की वजह से मोड़ने में अड़चन आई होगी। तो ये सब सारे जो सवाल मैं नहीं दे सकता, लेकिन पुलिस को इन जो <coughs> <coughs> जो क्रिमिनल माइंडेड लोग हैं उनसे पूछना चाहिए कि क्यों नहीं पता चला उनको।
जी बिल्कुल, ये सवाल पूछा जाना चाहिए और ये भी सवाल पूछा जाना चाहिए। सोनम हमारे साथ मौजूद है लगातार, क्या वो जानबूझ के गाड़ी स्लो चला रहे थे 20 से 25 की स्पीड में? क्योंकि अगर आप गाड़ी तेज चलाते तो हो सकता था कि बॉडी जो फंसी हुई थी वो निकलकर बाहर आ जाती। क्या ये सब कुछ जानबूझकर किया गया? ये सवाल इसलिए क्योंकि ये लोगों के सवाल है, ये हर कोई आज देश में जानना चाह रहा है। सोनम
जी विवेक, जो आई विटनेस है जिनके आ, मैंने जिनका अकाउंट सुना, उनका ये कहना है कि ये आ, वो उनको फॉलो कर रहे थे बिल्कुल, और ये लोग जो हैं गाड़ी एक ही सर्कल के आजू बाजू वो चला रहे थे 20 किलोमीटर की स्पीड पे, जिससे जो आई विटनेस है उनको ऐसा लगा कि वो बॉडी को किसी तरह से बाहर की तरफ धकेलने की कोशिश कर रहे थे। They wanted to get rid of the body. अब ऑफ कोर्स अगर वो इतनी धीरे धीरे गाड़ी चला रहे हैं बॉडी को बाहर की तरफ धकेलने के लिए, तो उनको पता है कि उनकी गाड़ी के नीचे किसी की बॉडी है, और उनको ये भी पता था कि उनके उनका किसी के साथ एक्सीडेंट हुआ है, और उनका ये कहना है जो एक्यूज्ड हैं कि हमें ऐसा लगा कि जिसके साथ एक्सीडेंट हुआ है वो उठ खड़े होके वो वहां से चले गए हैं।
जी।
बट अगर आपकी, लाइक I said, अगर आपकी इंटेंशन सही है तो आप भी रुकेंगे और आप पूछेंगे कि जिसका आपके साथ एक्सीडेंट हुआ है क्या उनको कोई चोट आई है। तो सर्टनली uh, वो लोग they were in a drunken state, और uh, क्योंकि प्रशासन का ने अपना काम अच्छे से नहीं किया था, कोई भी वहां पे पुलिस सर्च पार्टीज नहीं थी चेक करने के लिए, तो उन्होंने पूरा फायदा उठाया सिस्टम के उस लैप्स का, और उन्होंने किसी एक बेगुनाह लड़की की जान ले ली जिसकी लाइफ अभी स्टार्ट हो सकती थी। और बार बार हमें कहा जाता है, लड़कियों को बार बार ये नसीहत की जाती है कि जब आप न्यू ईयर्स पे बाहर जाते हैं तो सचेत रहें, बाहर जाके ड्रिंक ना करें, लड़कों के साथ ज्यादा घुले मिले नहीं।
जी
बट यहाँ देखिए कोई काम करके घर लौट रहा है और उसको किसी ने कीड़े मकोड़े की तरह कुचल दिया, और आज हम बैठ के उस पर डिबेट कर रहे हैं।
बिल्कुल सोनम, लेकिन इस मामले में आ, मैं श्रीवास्तव जी आपसे जवाब लूंगा। इस मामले में एक पहलू यह भी है कि 20 से 25 किलोमीटर की स्पीड से कोई गाड़ी को टक्कर मारे, उसके नीचे कोई लड़की फंस भी जाए, ये भी समझ नहीं आता। अंजलि के मौत के मामले में लगातार ये बहस चल रही है कि जो थ्योरी अभी तक सामने आ रही है उस थ्योरी पर लोगों को यकीन नहीं हो रहा है, लोग ये समझ नहीं पा रहे हैं कि क्या ये, आ, ये गैर इरादतन हत्या है या फिर ये हत्या है। श्रीवास्तव जी, ब्रेक पर जाने से पहले आप कुछ कहना चाह रहे थे, आप अपना जवाब पूरा कीजिए, फिर मैं बाकी मेहमानों का रुख करूंगा।
हाँ, मुझे केस के बारे में एक जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर होता है उस तरीके से तो मुझे मालूम नहीं है, लेकिन अगर उसको जो ऑक्यूपेंट्स को पता चल गया था कि एक आ, महिला को घसीट के वो ले जा रहे हैं और उसकी बॉडी को हटाना चाह रहे थे। तो अब अब जबकि ये इंफॉर्मेशन उनके इंटरोगेशन से पता चल रहा है तो इस पे हम कड़ी धाराएँ ज़रूर इस पे ठीक बन, बनता है लगाना। जो कड़ी धाराएँ बिकॉज़ अगर आप जानते हुए भी कि ऐसा काम कर रहे हैं जिससे किसी का मौत हो सकता है तो ये 302 बिल्कुल लग सकता है उसको ऐड कर सकते हैं इस स्टेज पे।
जी, आप ये कह रहे हैं कि अगर जानकारी थी फिर भी वो गाड़ी चला रहे थे तो 302 स्टेज पर लगाया जा सकता है।
मैं ये कहना चाहता हूँ।
अंबर जैदी के पास चलूँगा। अंबर, अभी तो श्रीवास्तव जी कह रहे हैं कि 302 इसमें लगाया जाना चाहिए या लग सकता है अगर उनको जानकारी थी तो। जैसे जैसे जांच आगे बढ़ रही है वैसे वैसे अलग अलग थ्योरी सामने आ रही है, लेकिन जो आरोपी कह रहे हैं उस पर कोई विश्वास नहीं कर पा रहा।
जी। देखिए विवेक, जिस तरह से पूरा मामला पहले इनिशियली आया कि जैसे ही मुझे याद है कि फर्स्ट की इवनिंग में मैं घर पे बैठी हुई थी, मेरे पास कॉल्स आना शुरू हुए कि ऐसे ऐसे kanjhawala का एक मामला है, रोड रेज का मामला है, आप ऐसे ऐसे फ़ोनों करना है। तो उस वक्त जो पुलिस इस नैरेटिव के साथ सामने आई थी, उन्होंने एकदम से कहा कि रोड रेज का मामला है। फिर उसके बाद एक, एक के बाद एक के बाद इसमें इतने सारे डेवलपमेंट्स आ रहे हैं और एक इंसान, एक लड़की कम से कम 45 से 55 किलो की कम से कम होगी, एक 55 किलो का इंसान आपकी गाड़ी के बीच में कैसे अटकेगा? कोई धागा या कोई ऐसा कोई कपड़ा तो नहीं था कि वो अटक जाएगा और निकल ही नहीं रहा है। और कई सारे चश्मदीदी को मैंने खुद सुना है, उनका कहना है कि पीछे से सर को बांधा हुआ था और उसकी बॉडी को घसीटा जा रहा है। इसमें कई सारे अभी तक चश्मदीद सामने आए हैं। एक शॉप ओनर जिन्होंने चार बज के कुछ मिनट पे अपनी दुकान खोली थी और उन्होंने देखा कि एक ही सर्कल पे वो लगातार घुमाए जा रहे हैं 20 से 25 की स्पीड पे।
जी
कई बार पुलिस को उन्होंने कॉल किया लेकिन पुलिस नहीं आई। तो जिस तरह की थ्योरी और जिस तरह की चीजें सामने आ रही है, जो चश्मदीद का कहना है, जो पुलिस का कहना है, और एक इंसान जिस तरह से घिसा गया सड़कों पर, तो कहीं ना कहीं लोग इस बात को डाइजेस्ट नहीं कर पा रहे कि अनजाने में एक्सीडेंट हुआ और उसको घसीटा अनजाने में और किसी को पता ही नहीं चला। गाड़ी में पांच लोग हैं, कोई किसी को तो थोड़ा इतना होश होगा कि उसको समझ में आए कि गाड़ी के नीचे कुछ है, पत्थर छोटा सा भी आता है तो पता चल जाता है कि हमारी गाड़ी में कुछ है।
जी।
एक इंसान है, पता ही नहीं चला पांच लोगों को। आप जरा सोचिए कि इसमें जरूर ऐसी कोई अभी तक ऐसी चीज है जो अभी तक सामने नहीं आई है और I am sure पुलिस इसमें इन्वेस्टिगेशन करेगी तो उसमें अभी और मुझे उम्मीद है कि कुछ ऐसी चीजें सामने आ सकती हैं, क्योंकि जिस तरह से एक के बाद एक डेवलपमेंट हो रहे हैं तो बहुत कुछ इसमें साजिश हो सकती है, ऐसा मुझे लगता है।
जी जी। कृष्ण प्रसाद जी कुछ कहना चाह रहे हैं। कृष्ण प्रसाद जी।
जी, अभी ये पूरे घटना में हमको जो है प्रीवियस कॉन्टेक्ट जो बोलते हैं, पॉइंट ऑफ इम्पैक्ट या एक्सीडेंट जो सभी लोग कह रहे हैं, जो प्रीवियस कॉन्टेक्ट क्या है वो हम देख रहे हैं, हम, हमको पता है वो they were following these two girls, so there is a malafide intention.
जी,
Then post event conduct जो है उसमें भी ये पता लग रहा है, साफ साफ मुझे ये पता लग रहा है, दे न्यू, उनको पता है कि बॉडी जो है गाड़ी के साथ है, they are aware of it. So previous contact and post event contact दोनों भी जो है it is very very clear they had malafide intentions.
And particularly at the time of impact और कॉन्टैक्ट, जो उनकी सहेली है वो डर के भाग गई है, और ये डर के भाग गई है, किससे डर रही है?
जी।
किसी ने उसको धमकी दिया है क्या? जिसने टक्कर किया है, एक्सीडेंट किया है, वो दोनों आपस में जानते हैं, वो बदमाश है, वो गुंडा है, इसीलिए वो डर रही है। क्यों उसने एक्शन नहीं लिया? और it is knowledge of everybody, normally when something happens हम तुरंत फोन निकालते हैं, फोटो निकालते हैं या वीडियो निकालते हैं। वो करने के लिए भी वो डर गई है, घर में जाके नहीं बताई है, 108 या 100 पुलिस को फोन नहीं किया है। So why is she so scared? उसको किसी ने धमकी दिया क्या? उसकी जान खतरे में है क्या? सो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट जो हम एक्सीडेंट कह रहे हैं, is it really an accident और समथिंग एल्स? इसका कोई सीसीटीवी कैमरे का सबूत है क्या? पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट में क्या हुआ है, दैट इज मोस्ट।
जी, यानी कि एक्सीडेंट के वक्त क्या हुआ, वहां पर वो लड़की भाग क्यों गई, जो अंजलि की दोस्त निधि थी वो दो दिन तक खामोश क्यों रही, ये सारे सर्कमस्टांशियल एविडेंस सवाल उठा रहे हैं कि आखिरकार उस वक्त क्या हुआ था जब टक्कर हुई थी। जैन साहब हमारे साथ लगातार बने हुए। जैन साहब, अगर तुरंत रिस्पॉन्स आता मुझे लगता है तो इसमें बहुत पेचीदगियां अभी तक हल हो गई होती, इस केस में इतने सारे सवाल नहीं होते। पुलिस का रिएक्शन टाइम इस केस को और ज्यादा पेचीदा बना चुका है।
देखिए, हमारा, हमारे देश का लीगल सिस्टम ऐसा है कि हर कोई उससे बचना चाहता है। उस लड़की ने देखा होगा कि ये नीचे आ गई कार के और उसको घसीटते ले जा रहे हैं। ऐसा तो है नहीं कि वो एक्सीडेंट हुआ और वो गिरी और उसके थोड़ी चोट आई और कुछ देख नहीं पाई। उसने बिल्कुल देखा होगा कि लड़की कार के नीचे आ गई और उसने ये भी देखा होगा कि ये दरिंदे कार को आगे आगे चला रहे हैं, तो नेचुरली वो घबरा के भागी होगी। पर उसको ये चाहिए था कि घर वालों को जाके इन्फॉर्म करे, पुलिस को इन्फॉर्मेशन दे, लड़की की माँ को इन्फॉर्मेशन दे कि इस, इस तरीके की घटना हो गई है। लोग बचना चाहते हैं कि कहीं हमें गवाही देने ना जाना पड़े, घर वालों ने हो सकता है उसके प्रिवेंट किया हो कि आप अपना खामोश बैठो भाई, पुलिस अपना काम करेगी। ये हमारा एक सिस्टम डेवलप हो गया है जो, जिसको दूर करना बड़ा जरूरी है।
जी।
जो पहली बात हुई कि इंजर्ड अगर कोई हो जाए गाड़ी से, उसकी तत्काल मदद की जानी चाहिए। ठीक है, वहां लोकल लोग पकड़ के मारने लगते हैं ड्राइवर को और फैमिली मेंबर्स को, तो इसलिए ये भी कहा गया है कि जो निकटतम पुलिस स्टेशन है आप वहां जाके रिपोर्ट कर दें कि मेरी गाड़ी से इस, इस प्रकार का एक्सीडेंट हुआ है। वो इस केस में नहीं किया गया। बिल्कुल साफ गाड़ी के नीचे किसी बॉडी को घसीटना, ये 302 से कम अपराध किसी भी दशा में नहीं बनता है। 304 ए इसको कहना ये बिल्कुल शर्मनाक है।
ये दिखाता है कि ये प्रोफेशनल पुलिस फोर्स नहीं है, ये उसको जो है कम करके अपना उसको हिट एंड रन केस दिखाकर और उससे पल्ला झाड़ना चाह रहे हैं।
जी
बिल्कुल एक्सेप्ट करना चाहिए था कि हाँ भाई ये 302 है, क्योंकि कोई किसी को घसीट के लिए जा रहा है कार के नीचे और कार चला रहा है और उसकी डेड बॉडी घसीट रही है, और ये कहना कि साहब ये तो ये ये कोई ये कोई खास घटना नहीं है, ये तो हिट एंड रन हो गया, गलती गलती हो गई, ये ये बिल्कुल भी स्वीकार्य नहीं है।
जी
ये एक माहौल बना दिया है पूरे केस का, इसीलिए इसीलिए इसमें इतना इतनी नाराजगी है लोगों में, इसीलिए इतना प्रदर्शन हो रहा है इस केस को लेकर, जो कि जायज है। इसमें एक्सेप्ट करना चाहिए इसमें।
बिल्कुल। और लोगों लो, लोगों को लोगों को इंटेंशन को लेकर सवाल है। आशा देवी कुछ कहना चाह रही हैं, आशा देवी कुछ कहना चाह रही हैं।
जी।
आशा देवी जी।
मैं भी डीएसपी साहब के बयान से और श्रीवास्तव सर के बयान से बिल्कुल समर्थन करती हूँ कि अगर कोई जानबूझ के घसेट के लेके जा रहा है तो उस पर 302 की धारा लगनी चाहिए, क्योंकि किसी हालत में भी कोई गाड़ी इतने कम स्पीड में वो कैसे किसी को 10-12 किलोमीटर दूर घसेट के ले जा सकती है। दूसरा सवाल ये भी है सर कि अगर बच्ची नीचे आ भी गई, घसीट भी गई, तो उसके बदन से सारे कपड़े कैसे उतर गए? कहीं तो गले में, कमर में, हाथ में कहीं तो कपड़े फंसे मिलने चाहिए। तो ये केस में बहुत सवाल है, बहुत जांच की जरूरत है, क्योंकि इस केस को शुरू में ही एकदम बयान दे दिया गया कि मैंने नॉर्मली एक्सीडेंट हो गया, खत्म हो गया, लेकिन इस पे सोचने की जरूरत है, क्योंकि ये अभी एक जिंदगी गई है, हजारों जिंदगियां रोड पे दौड़ती हैं। तो मैं सर के बातों से सहमत हूँ और बिल्कुल उन पे ये धाराएं लगनी चाहिए, उनको सजा मिलनी चाहिए, तभी समाज में एक डर बनेगा, खौफ बनेगा। नहीं तो हजारों जिंदगियां, हजारों गाड़ी रोड पे दौड़ती हैं, हजारों जिंदगियां पैदल, साइकिल से, स्कूटी से चलती हैं। तो ये सोच के और ये विचार की बात है कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। अब जैसे वो लड़की कह रही है कि मैं डर गई, तो किससे डर गई?
जी
उन लड़कों ने उसको धमकी दिया कि भाई तोरे तुम, तुमको भी मारेंगे या क्या वजह है। तो ये सारी जांच की विषय है, इस पे पूरी अच्छे तरह से जांच होनी चाहिए कि, कि क्यों ऐसे हुआ, साजिश के तरह उसको मारा गया कि क्यों हुआ।
बिल्कुल जी
तो मैं यही कहना चाहूंगी कि हर हालत में उनको सजा मिलनी चाहिए और बच्ची को इंसाफ मिलना चाहिए।
जी ठीक है, मैं श्रीवास्तव जी के पास जाऊं इससे पहले सोनम महाजन के पास जा रहा हूं। सोनम, एक एक पहलू, एक एक सेकंड को लेकर, एक एक मिनट को लेकर सवाल है, एक एक मीटर को लेकर सवाल है। 12 किलोमीटर तक यह सवाल चलता रहा, 12 किलोमीटर तक वो लड़की कार के नीचे फंसी रही और जो कुछ भी घटनाक्रम रहा, पूरी टाइमलाइन को लेकर सवाल है, स्थिति कहीं से भी स्पष्ट होती नहीं दिख रही।
जी, बट मैं कोई क्राइम इन्वेस्टिगेटर नहीं हूँ तो मैं स्पेकुलेशन से थोड़ा बचना चाहूंगी, पर मुझे जो इस पूरे केस में जो जिसका रोल बहुत ही क्लियरली नजर आ रहा है कि गलत है, वो मुझे पुलिस का लगा, क्योंकि जो जो चश्मदीद गवाह हैं उनका भी ये कहना है कि जब वो गए पीसीआर वैन बुलाने तो जिन पुलिस कर्मियों के साथ उनका सामना हुआ वो खुद भी होश में नहीं थे और वो काम करना भी नहीं चाहते थे। तो ये बहुत बड़ा एक सवाल प्रशासन पे उठाता है, उठता है, क्योंकि दिल्ली की वैसे भी जो रेप्यूटेशन है वो बहुत ज्यादा अच्छी नहीं है क्राइम्स विमेन के हवाले से।
जी
तो इसमें बहुत ज्यादा बहुत लेवल्स पे सुधार की जरूरत है। मैं अभी इस स्पेकुलेशन में बिल्कुल नहीं जाना चाहूंगी कि ये मर्डर है या फिर ये एक्सीडेंट का केस है जिसमें उन्होंने फर्दर लड़की की जान जाने तक वो इसको घसीटते गए। बट ऑफ कोर्स पुलिस कहीं से भी uh, इस चीज से किनारा नहीं कर सकती कि उनसे चूक हुई है। उन्होंने स्पेकुलेट भी किया, बहुत ही uh, उन्होंने इनसेंसिटिविटी के साथ इसके साथ डील किया, थोड़ी सी भी संवेदनशीलता उनकी तरफ से हमें नहीं दिखी। उन्होंने इमीडिएटली कह दिया कि ये तो गलती से हो गया है। I hope कि हमारी जो पुलिस फोर्स है वो भी इससे सीखे कि इस तरह के मामलात में थोड़ा सा आपको uh, परिवार के साथ uh, हमदर्दी रखनी पड़ती है, ना कि जो एक्यूज्ड है उनके साथ।
जी आ, मैं श्रीवास्तव जी आपसे इसका जवाब लूं, आ, लेकिन इसके साथ एक और सवाल मैं आपसे पूछना चाहूंगा जो कि लोग भी जानना चाह रहे हैं। इकतीस दिसंबर की रात को एक्स्ट्रा डिप्लॉयमेंट होती है, जगह जगह पीसीआर की तैनाती होती है, जगह जगह जो है जो पुलिस है उनको डिप्लॉय किया जाता है, एक्स्ट्रा जो है वो तैयारी की जाती है, उसके लिए बाकायदा ट्रेनिंग भी होती है। इतना सब कुछ होने के बाद भी इकतीस दिसंबर की रात दिल्ली में इतनी बड़ी घटना कैसे घट गई? और सोनम भी इसी बात को लेकर सवाल उठा रही है, पुलिस की लापरवाही।
देखिए, इकतीस दिसंबर की रात ही नहीं, हर हर एक रात को, हर एक दिन को जो पुलिस की डिप्लॉयमेंट होती है, पुलिस को मालूम है क्या करना है।
जी।
और ये चीज़ हो जाना, खैर तीन सौ, अब ये भी आप कह सकते हैं कि तीन सौ पैंसठ दिन में ये एक दिन ऐसा रहा ज, जब ऐसी घटना हुई, तो हम इससे हम ये भी निष्कर्ष पर ना पहुँचें कि हमेशा ये ऐसी होती है, लेकिन आ, मुझे भी काफ़ी ताजुब हो रहा है कि ऐसा पुलिस का रिस्पांस कैसे रहा।
जी। जी, लेकिन लेकिन श्रीवास्तव जी आप जो कुछ भी कहें रिस्पांस को लेकर सवाल तो उठ रहे हैं। किरण बेदी हमारे साथ जुड़ गई हैं, उनके पास चलेंगे।
ए
श्रीवास्तव जी मैं आ रहा हूं इसके बाद आपके पास। किरण बेदी हमारे साथ जुड़ गए हैं। किरण जी, दिल्ली एक बार फिर से शर्मसार हुई है और जो पुलिस इन्वेस्टिगेशन में बात सामने आ रही है वो हिट एंड रन की बात सामने आ रही है। आप भी मुझे यकीन है इस केस को थॉरली देख रही होंगी, इसको आप रिपोर्ट्स लगातार इसकी पढ़ रही होंगी। क्या आपको यकीन होता है कि ऐसा मुमकिन है?
सवाल ये उठता है दो चीजें, इसमें दो चीजें साफ साफ है। एक तरीके के पुलिस रिस्पॉन्स, पुलिस रिस्पॉन्स में नेचुरली एब्सेंस हुई, डेफिशिएंसी हुई, क्योंकि पीसीआर वैन का जो सिस्टम था अलग अलग कोने में जब पीसीआर वैन खड़ी होने का, वो सिस्टम को चेंज किया गया था। और इसलिए चेंज किया गया था, जो मुझे बताया गया है, सुना है मैंने, कि क्योंकि थानों में फोर्सेस कम थी तो पीसीआर की वैन्स को दे दिया गया था कि चलो को, जो फोर्स कम हो रही है आपको गाड़ी भी मिल रही है और स्टाफ भी मिल रहा है, तो अब आप रिस्पॉन्ड करो। तो यहाँ पर रिस्पॉन्स में जो पीसीआर की वैन जो एक चलती फिरती पुलिस चौकी थी और बहुत सारी कई सौ गाड़ियाँ थी अलग-अलग एरियाज में, डिफिकल्ट एरियाज में, वो नहीं रही। और वो क्योंकि गाड़ियाँ थानों में चली गई, अब गाड़ियों थाने से गाड़ी आते हुए response time, it's like a fire brigade. Fire brigade अगर अपन में एरिया में नहीं खड़ी हो और कहीं और भेज दी जाए तो फायर ब्रिगेड तो लॉन्गर टाइम लेगा ही। वही हुआ। पहली कमी रही यहाँ पुलिस के रिस्पॉन्स सिस्टम में। पहले चौक मैंने बताया मोबाइल पुलिस पोस्ट थी जैसे, और साथ इनके मोटरसाइकिल भी थे। हमारे मोटरसाइकिल तक भी लगा दिए गए थे ताकि तंग गलियों में अगर पीसीआर वैन या ट्रैफिक में फंस जाती है तो मोटरसाइकिल पहुँच जाए। सो पहला रिस्पॉन्स सिस्टम में यहाँ पर कोताही हुई। अगर पुलिस रिस्पॉन्स जल्दी हो जाता तो ये सारी चीज यहाँ तक बुरा हालत नौबत नहीं आती। तो पुलिस वैन थानों में जा चुकी थी, थानों से गाड़ी आते आते उसने समय लिया और इतना नुकसान हुआ। तो एक तो बात यह है कि वो रिस्पॉन्स सिस्टम जो पीसीआर का वैन सारे पुलिस कमिश्नर ने अब तक कायम था, कुछ देर हुई उसको डिसमेंटल किया गया। और उसका रीजन मैंने मैंने सुना है कि क्योंकि थानों में फोर्स की कमी थी तो गाड़ी यही फोर्स उनको बोल दिया गया कि ये लोग अपना काम चलाओ। सो नियत ठीक थी, लेकिन प्रॉब्ली स्ट्रेटेजिकली इधर एरर हुआ, आज की चुनौती को सामना नहीं कर पाया। दूसरी बात यह है कि गाड़ी में कौन है? ये गाड़ी जिसने औरत को शराब पी के चारों पाँचों आदमी, ये लड़के कौन है? लड़के हमारे समाज से आ रहे हैं, तो क्या कम्युनिटी की कोई जिम्मेवारी नहीं? एक जिम्मेवारी तो पुलिस की हो गई कि रिस्पॉन्स करे, तफ्तीश ठीक करे, लेकिन ये समाज की जिम्मेवारी क्या है? ऐसे बदमाश पैदा करती जाए, ऐसे लड़के, यंग लड़के रोज पी पी के शाम को लूटमार मचाए, इनके माँ बाप कोई नहीं है, इनके स्कूल टीचर कोई नहीं है, इनकी जिम्मेवारी किसी समाज की नहीं है, ये सारी समाज सारी पुलिस की है। पुलिस की जिम्मेवारी है, तफ्तीश की जिम्मेवारी है, पेट्रोलिंग की है, रिस्पॉन्स की है, और चलान की है, प्रोसिक्यूशन की है, लेकिन जिम्मेवारी समाज की क्या है जी? मैं बताऊँ, ये माँ बाप जो है अपने लड़कों से डरपोक बन के इनको शराब पीने देते हैं, पैसे कौन देते हैं, गाड़ी कौन देता है? ये बदमाशों को गाड़ी क्यों नहीं जिम्मेवारी लेते अपने लड़कों, बदमाश लड़कों की? तो मैं समझती हूँ दोनों की जिम्मेवारी लेके चलो। अगर आप मीडिया वाले सिर्फ पुलिस की जिम्मेवारी रखोगे तो पुलिस ऐसे ही लड़ती रहेगी और समाज को नुकसान होता रहेगा। जब तक समाज भी जिम्मेवारी नहीं लेगा अपने इस बदतमीज बच्चों बच्चों के लिए, जो नौजवान है, जो शराबे पी के माँ बाप की जेब काटते हैं, गाड़ी लेते हैं और धमकी दे के इनसे पैसे खोते हैं, ताकि और माँ बाप डरते हैं कि कहीं हमारा लड़का छोड़ ना जाए, हमारे बुढ़ापे का क्या हो। जब तक ये नहीं, ये सुधरेगा नहीं, समाज जिम्मेवारी नहीं लेगी, तब तक हम लोग सफर करेंगे। और सफरिंग ये इसीलिए बढ़ती जा रही है और इसका विक्टिम ज्यादा औरत है, ज्यादा लड़की है, क्योंकि क्राइम्स अगेंस्ट वुमेन पर चली जाती बात। तो ये मत भूलो, तो मीडिया का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है समाज की भी जिम्मेवारी लाने का।
आ, कि, जी। जी किरण जी जी किरण जी, चश्मदीदों ने बताया कि कुछ लोगों ने पुलिस को इत्तला की, जाकर बताया कि वहां एक कार जा रही है, कार के नीचे एक बॉडी फंसी हुई है। तो कुछ पुलिस वालों ने कहा कि तू जा अपना काम कर, तेरे को चोट तो नहीं लगी, और निकल यहां से।
देखिए, ये कई सुनी की बात, मैं इसके ऊपर कोई कमेंट नहीं दे सकती। ये मैंने सुना, उसने सुना, हकीकत क्या आपने, आप ना आप आई विटनेस हैं और ना मैं हूं, तो मैं उस पर कह नहीं सकती बहुत बुरा किया या किया बड़ा। सवाल ये, उसने ये कहा, उसने मैंने कहा, ये नहीं बात। सवाल ये उठता है, तीसरी बात याद रखिए, प्राइवेट सिक्योरिटी भी बहुत है आजकल। किसके घर के बाहर आज सिक्योरिटी नहीं है, किस दुकान के बाहर या रेजिडेंट वेलफेयर सोसाइटी, तो सोसाइटी का रोल नहीं है सिविल सिक्योरिटी का। मैं किसी को डिफेंड नहीं कर रही, मैं आज समाज की बात कर रही हूं कि जब तक हर वर्ग अपनी अपनी जिम्मेवारी नहीं, नहीं आप अगर सिर्फ छोड़ते जाओगे एक ही जगह पर तो नुकसान समाज को होगा। तो समाज का भी कर्तव्य है कि जब चौकीदारी और ऐसे इंतजाम होते हैं तो वो क्यों नहीं बोलती? अगर लाइट खराब हो चुकी है, अंधेरा है एक जगह, क्यों नहीं सिविल लोग म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन को के पीछे पड़ जाते कि हमारी लाइट, स्ट्रीट लाइट को ठीक करो? क्यों नहीं करते? अपने अपने कॉर्पोरेटर को पकड़े, काम करवाएं। आपने इलेक्ट किया, अब आप काम करवाइए ना उनसे। सो सवाल ये उठता है कि हमको समाज को भी जागरूक होना है। और चौथी बात ये, अपने नौजवानों को कानून की रिस्पेक्ट करनी सीखो, कानून से डरना सीखो। ना ये डरते हैं कानून से, ना कानून की रिस्पेक्ट करते हैं, क्योंकि बड़ों को जो देखते हैं वही छोटे करते हैं। तो जब तक हमारे व्यवहार में फर्क नहीं आएगा, हम लोग ऐसे ही चिल्लाते रहेंगे, ऐसे ही दुखी होते रहेंगे और हमारे कमजोर वर्ग कुचलते जाएंगे।
किरण जी, क्या सोसाइटी के ऊपर सारी बातें डाल देने से पुलिस की जिम्मेदारी कम हो जाती है? पुलिस को ये कह जी।
सॉरी, मैंने सारी बात, आप बिल्कुल गलत बोल रहे हो। मैंने कब कहा सारी बात?
आप गलत मुझे मत कोट करिए, मैंने सारी बात तो नहीं बोली, मैंने बोला पुलिस का अपना कर्तव्य है, रिस्पॉन्स सिस्टम में वो फेल हुई है क्योंकि पीसीआर वैन जो सिस्टम था वो डिसमेंटल हो गया, मैंने कहा ना।
जी।
अब मैं कह रही हूँ लड़के कौन थे गाड़ी में, वो समाज के नहीं है, वो पुलिस के बच्चे हैं, पुलिस ने पैदा किए हैं, समाज ने पैदा किए।
जी।
समाज की जिम्मेवारी कोई नहीं कि ऐसे नलायक लड़के पैदा करते जाते हैं, टीचर्स की जिम्मेवारी कोई नहीं, ऐसे नलायक फेल लड़कों को पास करते जाते हैं। आई थिंक क्वेश्चन ये है, पुलिस की भी जिम्मेवारी, मैं बार बार कह रही हूँ विवेक जी, समाज की भी जिम्मेवारी।
जी।
अगर ये मीडिया सिर्फ आज समाज को नहीं आड़े हाथ लेगा कि अरे तुम कैसे लड़के पैदा करो जो लड़की को छेड़ते हैं, शराबे पी के रात को गुमराह करते हैं और फिर सुबह जाके माँ बाप उनको ढक देते हैं कि हाँ मेरा पुत्र है, इसको बचा लो, इसको कुछ मत कहो क्योंकि घर छोड़ के ना कहीं चला जाए। दोनों की जिम्मेवारी, पुलिस को भी अपने काम की रिस्पॉन्स सिस्टम को ठीक करना होगा, लेकिन समाज को भी तो संभालना पड़ा अपने अपने लड़कों को, गवारा आदमी को जो गवारा पैदा कर रहे हो आप अपने अपने घरों में, ये पेरेंट्स की जिम्मेवारी नहीं है। पेरेंट्स का भी नाम जरा अखबार में डालो, ये इनके माँ बाप का नाम क्या है, ये भी डालो अखबारों में, इनके स्कूलों का नाम क्या है, इनके टीचर्स का नाम क्या है, डालिए जरा, डालिए, आप भी डालिए ये कि इनके माँ बाप का नाम क्या है, कौन से एरिया में रहने वाले, ये भी बद-, बदनाम करो इनको। जब तक हम बदनाम नहीं करेंगे ये शर्म नहीं आएगी इन लोगों को। जब आप ये लड़की को छेड़ के घर चले जाते हैं और माँ बाप इनको ढक देते हैं कि पुत्र शाबाश तू आराम कर, रोटी खा, तूने कोई भूखा तो नहीं है, ये कोई तमाशा है?
ठीक है। जी। जी किरण जी, ये तो आपने रिस्पांस सिस्टम की बात की, सोसाइटी के रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात की। ये जो केस है जिसमें एक लड़की गाड़ी के नीचे फंसी हुई और 12 किलोमीटर तक ड्रैग की जाती है, आरोपी कह रहे हैं कि हमें पता ही नहीं चला, लेकिन एक मुमकिन कैसे हो सकता है गाड़ी के नीचे एक छोटा कंकड़ भी आ जाए तो महसूस होता है?
नहीं, ये, ये मौका ही बताएगा। आप और मैं तफ्तीशी अफसर नहीं है, याद रखिए। क्या उनको मालूम था कि रगड़ के कोई आ रहा है या नहीं था? ये आप और मैं फैसला यहाँ टेलीविजन में, टीवी, घर में बैठ के नहीं कर सकते। ये तफ्तीश ही बताएगी, मौके की इन्वेस्टिगेशन ही बताएगी, और इन्वेस्टिगेशन में खुल के आएगा कि क्या इनको मालूम था कि रगड़ के आ रहा है कोई कि नहीं आ रहा था। और ये किसी ने इनको बताया अरे बदमाशो रुक जाओ, तुम तो लड़-, लड़की को रगड़ के ले जा रहे हो। ये सारी इन्वेस्टिगेशन बताएगी। जंप नहीं करो आप, तफ्तीश को कंप्लीट होने दो।
नहीं, पुलिस को इस बात की जानकारी दी गई थी, लोग कह रहे हैं कि आ, हमने बताया था पुलिस को कि कार के नीचे गाड़ी, गाड़ी के नीचे बॉडी फंसी हुई है।
लोग कह रहे अब आप फिर से कह रहे, लोग कह रहे, अरे लोग कह रहे, कह रहे होंगे, सच भी होगा, मुझे नहीं मालूम।
जी।
मैं इस चीज पर टिप्पणी नहीं कर सकती क्योंकि मैं वहां, मैं सुनी सुनाई पर बात पर मैं कमेंट नहीं करूंगी।
जी।
मुझे सिर्फ ये पता है कि रिस्पॉन्स टाइम में फेलियर हुआ है, और रिस्पॉन्स टाइम का फेलियर क्यों हुआ? क्योंकि पीसीआर वैन का सिस्टम आपने डिसबैंड कर दिया।
जी। ठीक है, एक आखिरी सवाल किरण जी जाने से पहले, आ, पुलिस ने 1 जनवरी के मॉर्निंग में बयान दिया कि ये हिट एंड रन का मामला है और धारा 304 ए जोड़ी। क्या इन्वेस्टिगेशन पूरा होने के बाद धाराएं लगाई जानी चाहिए थी या इसमें पुलिस ने जल्दबाजी की?
ज, नहीं, कोई जल्दबाजी नहीं। पुलिस एफआईआर दर्ज करती है उस वक्त, इमीडिएटली उस वक्त की हालत पर, लेकिन सारे जुर्म, सारी धाराएं चेंज हो जाती थी, बदल जाती हैं।
जी,
सो नंबर वन, उस वक्त पुलिस की गलती यह है कि कुछ नहीं बोलना चाहिए, सिर्फ ये कहना चाहिए केस दर्ज हो गया, तफ्तीश होगी, तफ्तीश होगी तब बताएंगे, क्योंकि ये तफ्तीश है, चलान नहीं है। चलान कुछ और होगा और एफआईआर कुछ और होगी। कई बारी बिल्कुल एफआईआर की जो धाराएं लगी होती है बदल जाती है, क्योंकि सबूत आपके पास आ गए।
जी।
तो कल्पेबल होमिसाइड मर्डर बन जाता है, सिंपल हर्ट ग्रीवस हर्ट बन जाता है, तो संगीन अपराध लग जाते। कुछ नहीं बना होता पुलिस अपने अपराध को बदलने में, सेक्शंस ऑफ लॉ को चेंज करने में। लेकिन ये कंक्लूजन नहीं, लेकिन पुलिस को कोई जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए कहने के लिए क्या है, बोलिए केस दर्ज कर लिया है, तफ्तीश होने दीजिए, उसके बाद बताएं।
जी, ठीक है जी। किरण जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और इंपॉर्टेंट जानकारी हमारे दर्शकों तक पहुंचाने के लिए और सभी मेहमानों का मुकाबला में डिबेट में हमारे साथ जुड़ने के लिए। और सभी का यही मानना है कि पुलिस इन्वेस्टिगेशन में अभी वक्त है, इसकी पूरे होने का हमें इंतजार करना चाहिए। जांच पूरी होगी तो बहुत सारे पहलू खुलकर सामने आएंगे, इसलिए पुलिस जांच का इंतजार करना चाहिए।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।